नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम पुनः एक नए अध्याय के साथ यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, जिसमें कि हम कक्षा एक से विषय गणित के ऊपर हम अध्याय बारह समय के ऊपर बात करेंगे। तो आइए हम देखते हैं। बच्चों, आपने अपने घरों में कैलेंडर तो देखे ही होंगे, देखे हैं ना? तो उसमें आप लोग दिनों के नाम भी देखे होंगे, जैसे कि आप लोग को इसमें दिख रहा है। जी बिल्कुल। तो हम बच्चों, आज हम इन्हीं दिनों के बारे में हम बात करने वाले हैं जो आपको यहाँ पर कैलेंडर पे दिखाई दे रहा है। तो बच्चों, इसमें देखिए आप लोग बाईं ओर जो है लिखा हुआ है रवि, सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि। ये आपको कैलेंडर पे दिखाई देगा। इसको हम देखते हैं तो ये जो है इस प्रकार से आपको दिखाई पड़ेगा। हमने दिनों के नाम को अलग कर लिया है यहाँ पर। यहाँ पर आपको जो रवि लिखा हुआ दिख रहा है उसका मतलब होता है रविवार। जहाँ पर आपको सोम लिखा दिख रहा है वो है सोमवार। जहाँ पर आपको मंगल लिखा हुआ दिख रहा है वो है मंगलवार। जहाँ बुध लिखा हुआ दिख रहा है आपको वो है बुधवार। इसी प्रकार गुरु को हम गुरुवार कहेंगे, शुक्र को हम शुक्रवार और शनि को शनिवार। इस प्रकार जो है दिनों के नाम कैलेंडर पे इस प्रकार लिखा रहता है। क्योंकि बच्चों, हम यहाँ पर आपके पुस्तक की बात कर रहे हैं तो पुस्तक में आपके दिनों की जो बात हो रही है वो है सोमवार से। तो सोमवार से देखते हैं तो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, इन दिनों में आपके जो है स्कूल लगते हैं, जिसमें आप लोग स्कूल आते हैं। और जो रविवार का जो दिन होता है वो होता है छुट्टी का दिन, जिसमें आप लोग, आप लोगों की स्कूल में छुट्टी रहती है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार हमने देखा कि सप्ताह में कुल सात दिन होते हैं। पहला सोमवार, दूसरा मंगलवार, तीसरा बुधवार, चौथा गुरुवार, पांचवा शुक्रवार, छठा दिन है शनिवार और सातवां जो अंतिम दिन है वो है रविवार। इस प्रकार कुल सात दिन यहाँ पर हम सप्ताह में देखते हैं। आइए अब हम जिस प्रकार दिनों की बात किए कैलेंडर में, उसी प्रकार आपको कैलेंडर में महीनों के नाम भी लिखे हुए दिखे होंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर जी। तो सबसे ऊपर में आप देख रहे हैं वो है महीनों के नाम। तो प्रत्येक महीने में उसके महीनों के नाम लिखे हुए होते हैं। आइए हम एक एक करके महीनों के नाम को यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहले जो है महीनों के नाम में है जनवरी। तो जनवरी में हम क्या करते हैं, हम अपने स्कूल में क्या मनाते हैं? गणतंत्र दिवस। जी बिल्कुल सही कहा। तो गणतंत्र दिवस जो है हमारे देश में संविधान लागू हुआ था, उसके उपलक्ष्य में हम हर वर्ष हम अपने स्कूल में जनवरी माह में 26 जनवरी के दिन गणतंत्र दिवस मनाते हैं।
बच्चों, अब माह के दूसरे माह में हम चलते हैं, जिसमें है फरवरी माह। तीसरे माह में हम देखते हैं जो कि है मार्च। मार्च में हम क्या करते हैं, आप चित्र में देख रहे हैं, होली मनाते हैं। आप लोग एक दूसरे पर गुलाल लगाते हैं, घरों में पकवान बनते हैं, मिठाई बांटते हैं। उसी प्रकार अप्रैल माह जो कि चौथे नंबर पे आता है, अप्रैल माह में हम संविधान दिवस के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के जयंती मनाते हैं चौदह अप्रैल को, जो कि चौथे नंबर पे आता है। अब हम पाँचवें नंबर के माह में चलते हैं, वो है मई का महीना। तो बच्चों, आप लोगों की गर्मी की छुट्टी रहती है मई में, माह में, है ना? तो यह है पाँचवें नंबर का माह। अब हम चलते हैं छठे माह में, जो है जून। तो जून में आपकी स्कूल खुलती है सोलह जून को, आप सभी को पता है, आप सभी आते हैं स्कूल, ठीक, बिल्कुल। अब हम चलते हैं सातवें नंबर के माह में, जो है जुलाई। तो जुलाई में जो है ग्यारह जुलाई को हम प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस मनाते हैं। आठवें नंबर माह में हम आते हैं, ये है अगस्त का महीना। तो अगस्त के महीना में हम क्या करते हैं, हम स्कूल में क्या मनाते हैं, स्वतंत्रता दिवस। ये हम मनाते हैं पंद्रह अगस्त को। इस दिन हमारा देश जो है आज़ाद हुआ था, तो इसकी खुशी में हम प्रतिवर्ष अपने स्कूल में झंडोत्तोलन करते हैं। अब आते हैं नौवें माह में, जो है सितंबर का महीना। तो बच्चों, हम सितंबर माह में क्या मनाते हैं, हम मनाते हैं शिक्षक दिवस। आप सभी अपने शिक्षक को सम्मानित करते हैं इस दिन, जी बिल्कुल। उसके बाद हम आते हैं दसवें माह में, जो है अक्टूबर का महीना। तो अक्टूबर के महीने में हम क्या करते हैं, महात्मा गांधी जी की जयंती मनाते हैं दो अक्टूबर को। हाँ अच्छा बच्चों, अब हम ग्यारहवें महीने में चलते हैं नवंबर माह में, जिसमें हम लोग चौदह नवंबर के दिन बाल दिवस मनाते हैं। बाल दिवस क्यों मनाए जाते हैं? बाल दिवस जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पे बाल दिवस मनाया जाता है। जो है बारहवां नंबर का माह जो है दिसंबर। दिसंबर में हम क्या मनाते हैं, क्रिसमस डे। आप सभी जानते हैं ना क्रिसमस डे, सांता क्लॉस आते हैं और सभी बच्चों को गिफ्ट देते हैं। हाँ बिल्कुल। तो इस प्रकार हमने कुल बारह महीनों के नाम यहाँ पर देखे, जिसमें कि हम प्रथम माह में जनवरी, द्वितीय माह में फरवरी, तृतीय माह में मार्च, चौथे माह में अप्रैल, पाँचवें माह में मई, छठे माह में जून, सातवें माह में जुलाई, आठवें माह में अगस्त, नौवें माह में सितंबर, दसवें माह में अक्टूबर, ग्यारहवें माह में नवंबर और इसी प्रकार बारहवें माह में दिसंबर। ये हमने आज देखा। तो बच्चों, आज हमने दिनों के नाम और महीनों के नाम जाने। सप्ताह के दिन होते हैं सात और महीनों की संख्या होती है बारह। ये हमने आज जाना। तो बच्चों, आपने कैलेंडर को देखना तो आज सीख गए हैं, है ना? तो आप अपने घर में क्या करेंगे, आपके परिवार में सदस्यों के जो है जन्मदिन कौन से माह में आते हैं उसको आप लोग कैलेंडर में देखेंगे और उसको अपने कॉपी में लिखेंगे। ये आपके लिए गृह कार्य है। तो बच्चों, अब हम एक नए अध्याय के साथ और मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।